हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ज़बरदस्त नाश्ता दिल्ली छः यानी कि पुरानी दिल्ली का स्पेशल और बहुत ही टेस्टी नाश्ता। एक बार खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। nagori halwa poori aloo ki sabji बहुत ही टेस्टी डिलीशियस नाश्ता है और अब आप आसानी से इसे घर में बना सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये क्रिस्पी और छोटी-छोटी पूरियां बनाने की रेसिपी, साथ ही ये टेस्टी बहुत फ्लेवरफुल aloo ki sabji. पर उसे बनाने से पहले SG Foodworld को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। सबसे पहले बनाते हैं नागोरी। नागोरी बनाने के लिए हमें यहाँ पे लेनी है आधा कप सूजी, एक चौथाई टीस्पून नमक, पिंच ऑफ बेकिंग सोडा, एक चुटकी यानी। जो ड्राई Ingredients हैं उसे अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डालेंगे डेढ़ टेबलस्पून घी, मेल्टेड होना चाहिए ये। इसे मौन बोलते हैं और इसी की वजह से जो हमारी नागोरी है वो फूलेगी और क्रिस्पी बनेगी। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है। आप जब मिक्स करोगे सारे Ingredients को, आपको इस मिक्सचर को हाथों के बीचों बीच लेके दबाना है और इस तरीके से अगर मुट्ठी बनती है तो मतलब जो मोन डाला है वो बिल्कुल एक्यूरेट है। अब हमें इसे गुनगुने पानी से गूंदना है ये आटा। तो पानी का यूज़ धीरे-धीरे करें ताकि आटा जो है वो अच्छे से गूंद जाए। नागोरी का आटा ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, जैसे हम मठरी का आटा गूंदते हैं अजवाइन और नमक वाली, बिल्कुल वैसे ही गूंदना है, हार्ड आटा गूंदना है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, टेस्टी डिलीशियस, घर पे आसानी से बन जाती है। दिल्ली छः की ये फेमस रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो हमारा आटा है नागोरी पूरी का वो रेडी हो गया है, देखिए कितना हार्ड है ये। अब इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। हल्का सा घी का हाथ लेंगे और इस पे घी अच्छे से स्प्रेड करेंगे और एक कपड़ा लेंगे जिसे गीला कर लेंगे हल्का और इस पे ढक देंगे। अब प्लेट से कवर करके इसे एक डेढ़ घंटे के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम रेडी कर लेते हैं methi ki chutney. मैंने यहाँ पे दो टीस्पून methi ki chutney ली है, इस बहुत ही टेस्टी लगती है aloo ki sabji के साथ। इसे कम से कम दो घंटे भिगो के रखा है मैंने। दो घंटे भिगोने के बाद ये बिल्कुल तैयार है। अब इसे पकाएंगे।
बॉईल आने तक हाई फ्लेम पर। और जैसे ही बॉईल आ जाता है तो फ्लेम को लो कर देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकाएँगे। ये जो methi ki chutney है, aloo ki sabji या कोई भी चने पूरी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है और ये सब्जी का टेस्ट डबल कर देती है। रेडी हो गई हमारी methi ki chutney. अब हम तैयार करते हैं aloo ki sabji. अब लेंगे कुकर, उसे गर्म कर लेंगे हाई फ्लेम पर और ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून घी या ऑयल। साथ ही साथ डालेंगे उसमें एक चुटकी हींग और आधा टीस्पून जीरा। अच्छे से सौटे कर लेंगे। फ्लेम को अब लो कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे ग्रेवी। टमाटो को अच्छे से पीस लेना है। दो टमाटो लिए हैं यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के, उसे मिक्सी में पीस लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। अब ऐड करेंगे सारे मसाले, एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून ही हल्दी। अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। अब हम ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून methi ki chutney. इस methi ki chutney के मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है aloo ki sabji में। अब इसमें साथ ही साथ ऐड करेंगे aloo ki sabji masala एक चौथाई टीस्पून, ये भी आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। बाकी मसाले भी ऐड करेंगे। एक चौथाई टीस्पून कुटी लाल मिर्च, एक चौथाई टीस्पून ही degi mirch, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। एक टीस्पून kasturi methi, एक चौथाई टीस्पून amchur पाउडर, अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। अब मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, साइडों से घी निकल चुका है, तो अब हम ऐड कर देंगे पानी। पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो आलू। Boiled Aloo लिए हैं मैंने, बड़े साइज़ के हैं, अगर मीडियम साइज़ है तो तीन आलू डालें। इसे हाथ से अच्छे से फोड़ के इसमें ऐड कर देंगे। आपको इंस्टेंट दिखाने के लिए मैंने ये हाथ से आलू मैश किए हैं, आप चाहें तो आलू मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको इसलिए फोड़ते हैं ताकि जो इसकी ग्रेवी है अच्छे से आलू में रस जाए और इसका टेस्ट डबल हो जाए। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी डिलीशियस लगती है, स्पेशली नागौरी के साथ। chandni chowk की ये फेमस रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस रेसिपी को बिल्कुल एंड तक देखें। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखेंगे अभी भी। और इसमें टोटल में मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी ऐड किया है।
पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें ताकि आपको कंसिस्टेंसी जैसी चाहिए वैसी आप रख पाएँ। वैसे नागोरी के साथ जो aloo ki sabji परोसी जाती है उसकी कंसिस्टेंसी मीडियम ही रहनी चाहिए, तो डेढ़ कप पानी बहुत है। अब इसमें मैं ऐड करूंगी एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला, साथ ही साथ डाल दूंगी एक चौथाई टीस्पून अमचूर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब विसल लगवाएंगे। तीन विसल आने पर गैस बंद कर देंगे और आपकी aloo ki sabji रेडी है। यदि हम Boiled Aloo की जगह कच्चे आलू लेते तो हम एक फ्लेम आने पर फ्लेम को लो कर देते और पाँच से सात मिनट के लिए पकने देते। उसके बाद फ्लेम को बंद कर देते। विसल निकलने पर बिल्कुल सब्जी रेडी होती। उसके बाद हम गरम मसाला और अमचूर पाउडर डालते। Aloo ki sabji हमारी बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब हम तैयार कर लेते हैं नागोरी। जो हमने डो ढक के रखा था अब इसको चेक करेंगे। देखिए जो हमने डो करा था वो बिल्कुल रेडी हो चुका है और सख्त हो चुका है। नागोरी के पूरियां बनने के लिए बिल्कुल तैयार है ये डो। मैं आपको हाथ में लेके दिखा रही हूँ, देखिए कितना सख्त है ये आटा। अब हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको अच्छे से गूंदेंगे जैसे आटा गूंदते हैं, ताकि ये आटा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए नागोरी बनने के लिए। जितना ज़्यादा अच्छे से गूंदेंगे उतनी अच्छी से nagori puri बनेगी हमारी। अब ये आटे को दो बराबर हिस्सों में मैं बांट दूंगी और इसे हाथों के बीच में मसलूंगी ताकि ये पतला हो जाए और इसकी लोइयां बहुत परफेक्ट बने। छोटी-छोटी लोइयां, जितनी गोलगप्पे से थोड़ी सी बड़ी साइज़ की हमें लोई लेनी है, छोटी-छोटी बॉल्स की तरह, यानी कि एक बाइट में हम इसे खा पाएँ, इस तरीके की हमें नागोरी बेलनी है और बनानी है। जो लोई है वो बनाने के लिए हाथों के बीच में अच्छे से इसे स्मूथ करना है ताकि कोई कट्स एंड एंड्स ना रहें और जो हमारी नागोरी है बहुत स्मूथ बने, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी और फूले अच्छे से। बहुत ही टेस्टी ये नागोरी लगती है हमें, बनानी भी बहुत आसान है, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब हाथों के बीच में इसे दबा देंगे और ये हमारी एक बॉल रेडी है। ऐसे ही बाकी सारी बॉल्स रेडी कर लेंगे। बेलने का तरीका भी मैं आपको इसको बताऊंगी। अब इसको एक बार कपड़े से ढक देंगे अच्छे से ताकि ये सूखे ना। अब हम पूरियों को बेलेंगे, उससे पहले चकले और बेलन को ऑयल से ग्रीस कर लें ताकि जो पूरी है बेलते समय चिपके ना। जो हम पूरी बेलेंगे वो भी हम ऑयल की मदद से ही बेलेंगे, क्योंकि हम सूखे आटे का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे सूखे आटे से हमारा ऑयल भी गंदा हो सकता है और हमारी जो पूरी है वो भी काली काली सी लगती है, इसलिए यहाँ पे हम बेलने के लिए ऑयल का यूज़ करेंगे। ज़्यादा पतला ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, मीडियम साइज़ का इसे बेलना है। देखिए यहाँ पे कितनी क्लैरिटी से मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरीके से हमें कंसिस्टेंसी देनी है बेलने में।
नागोरी बिल चुकी है और जो ऑयल है वो भी गर्म हो चुका है। हाई फ्लेम पर इसे गर्म कर लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे नागोरी। जैसे ही ध्यान रखें नागोरी फूल जाती है तो फ्लेम को लो कर दे। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हमारी नागोरी है हमें क्रिस्प चाहिए और जैसे ही ऑयल तेज गर्म हो जाएगा तो इसे स्लो कर देना है ताकि उसकी क्रिस्पीनेस बनी रहे और कलर भी बहुत अच्छा आए, गोल्डन सा। पूरी को लो फ्लेम पर अच्छे से तल लें, दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। करारी और क्रिस्पी गर्मा गर्म सर्व करें नागोरी। ऐसे ही ये बाकी नागोरी भी हम इसमें तल लेंगे, छोटी और क्रिस्पी। फ्राई करने के बाद इसे सर्व किया जाता है हलवे के साथ, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। बिल्कुल रेडी है नागोरी सर्व करने के लिए। अब मैं आपको बताऊंगी इस नागोरी हलवे को खाने का तरीका, जो कि बहुत ही स्पेशल है chandni chowk का। पहले तो मैं यहाँ पे बिल्कुल देसी स्टाइल में सर्व करूँगी nagori halwa और aloo ki sabji को। उसके बाद जो नागोरी है उसमें बिल्कुल गोलगप्पे के अंदर जैसे छेद करते हैं बिल्कुल वैसे करना है। फिर aloo ki sabji डालनी है और ऊपर से डालना है हलवा और एक ही बाइट में इसे खाना है। है ना मज़ेदार तरीका खाने का भी और बनाने का भी। ये ज़बरदस्त रेसिपी को ट्राई करें और अपने घर वालों को खुश करें। इस रेसिपी को देख के आ रहा होगा ना आपके मुंह में भी पानी, तो ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी, डिलीशियस, मज़ेदार, इंटरेस्टिंग recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.